नमस्कार ललितास चुला चौका में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है दोस्तों सर्दियों का मौसम चालू हो गया है और इस सीजन में सी विटैमिन से भरपूर आवले मार्केट में आना चालू होते है और इससे अपनी सहत भी बढ़िया रहती है तो इसके लिए आज मैं आपके लिए लाई हूँ जटपट बनने वाला आवले का चटपटा आचार यह बहु गुणी आवले का आचार बनाने के लिए हमने यहां आवले लिये हैं यह चार बड़े आवले हैं और इसमें हमने दो चुटकी हिंग लिया है पाव टी स्पून मेती दाना लिया है डेट टेबल स्पून यह पीली सरसो की दाल है और हाफ टेबल स्पून बड़ी सौफ लिया है मसाले बाले पाव टी स्पून अजवाइन लिया है पाव टी स्पून काला नमक लिया है और एक टी स्पून हमने सेंदा नमक लिया है और दो चुटकी कलोंची लिया है मसाला आप अगर ज्यादा खाते हैं अच्छा लगता है तो आप इसके मात्रा बढ़ा सकते हैं आप इसमें साधा नमग भी डाल सकते हैं अभी हमने गैस पे पैन गरम करने के लिए रखा है आज धिमी ही रखी है इसमें हम मेथी दाना, सौफ और सरसो की डाल इसे भून लेंगे ताकि इसकी नमी निकल जाए हमें इसे हलका ही भूनना है लगबग आधा मिनिट भूनने के बाद हम इसमें अजवाइन दालेंगे और अजवाइन को भी गरम कर लेंगे मसाला हमारा भून गया है और इसे ठंडा करके हम मिक्सी में दरदरा पिस लेंगे यहां हमने बड़े आवले लिये हैं और इसे हमने वाश किया है पानी से और सुखे कपड़े से पूरा इसे पोच लिया है अभी हम इसे जैसा हमें इसके टुकड़े करने है उस तरह से हम टुकड़े कर लेंगे और बीच निकाल लेंगे ये देखिए चार आउले का लगबक एक कप हमने चोकोन टुकड़े कर लिये है अभी हम आचार का मसाला कर लेंगे इसके लिए हमने पैन गरम करने के लिए रखा है गैस पे और इसमें हमने तीन बड़े चम्मच मीठा तेल लिया है आप इसमें सरसो का तेल भी यूज़ कर सकते हैं तेल हलका गरम हो गया है अभी हम इसमें हिंग डालेंगे इससे अचार का स्वात बढ़िया आता है इसे हम भून लेंगे तेल में और अभी हम इसमें जो हमने मसाला दरदरा पीस लिया है मिक्सी में वो दालेंगे गैस की फ्लेम हमें धिमी ही रखनी है हमारा मसाला भी हल्का भून गया है अभी हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च मिर्च पाउडर ये दोनों मिक्स करके दालेंगे और हल्दी दालेंगे जिससे कलर भी आएगा और तिखापन भी हमें मिलेगा हमारा मसाला भून गया है अभी हम इसमें आवले के पिसेज दालेंगे और गैस बंद कर देंगे अभी हमारा पैन गरम है उसमें हमारे आवले सिख जाएंगे अभी last में इसमें हमने काला नमक दालना है और सेदा नमक दालना है नमक की quantity आप अपनी test के अनुसार adjust कर ले आचार भरने के पहले हमें ceramic या काजका pod उसे sterilize कर लेना है और पूरा सुखा कर लेना है उसे दूब दिखानी है अन्यता हमारा आचार खराब हो सकता है अब इसके बाद ठंडा होने के बाद में हम इसे काच के बरतन में भर लेंगे इसे एक दिन के लिए हम बाहर ही रखेंगे और उसके बाद हम इसे फ्रीज में स्टोर करेंगे और इसका मज़ा उठाएंगे यह आचार इंस्टन्ट है और हम इसे 7-8 दिन के लिए ही बना रहे हैं इसलिए हमने इसमें तेल ज्यादा यूज नहीं किया है इस तरह से हमारा इंस्टन्ट आवले का आचार बनके रिड़ी हो गया है आप जब मन चाहे तब इस सर्दियों में इसे बना सकते हैं तो खाईए और खिलाए और अपनी सेहत का भी ख्याल रखे